फिल्म वार में जय जय शिव शंकर पर जम कर जूमेंगे रितिक रोशन और टाइगर शॉफ बॉलिवूड अभी नेता रितिक रोशन और टाइगर शॉफ की आने वाली फिल्म वार 2019 की सबसे बड़ी अक्शन एंटेटेनेंट के रूप में प्रमोट की जा रही है फिल्म के ट्रेलर में जिस तरह के अक्शन सीक्वेंस नजर आये है उन्हें देखकर दर्शको का उत्सा साथवे आस्मान पर है फिल्म शुरू होने से पहले एक खबर सामने आई थी केस में टाइगर शॉफ और रितिक रोशन का एक जबरदस्ट डांस फेस आप भी देखने को मिलेगा डिरेक्टर सिधार्थ आनन ने अपने बयान में बताया है कि फिल्म के शुरूआत से ही दर्शको को ये उम्मित थी कि वार में उन्हें रितिक और टाइगर का जबरदस्ट एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलेगा अगर ताजा जानकारी की बात की जाए तो फिल्म वार में जय जय शिफशंकर नाम का एक जबरदस्ट गाना होगा जिसमें रितिक और टाइगर एक दूसरे को टकर देदे दिखेंगे फिल्म के इस गाने के बारे में बात करते हुए सिधार्थानन ने बताया कि हमारे बाद सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि हमें सही गाना चाहिए था जो रितिक रोशन और टाइगर शाफ की स्कील्स को मैच कर सके टाइगर और रितिक ने एक से बढ़कर एक हिट काने दिये हैं क्योंकि दोनों कलाकार पहली बार साथ में आ रहे हैं तो हमें उम्मिद से कई गुना बहतर पेश करना था सिधार्त ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा कि मैंने विशाल शेखर को कहा था कि ये केवल गाना नहीं है बलकि ये एक जिम्मेदारी है हम अपने आप पर भगवान के कृपा मानते हैं कि हम एक ऐसा गाना बना पाई है जो रितिक टाइगर के फैंस को पसंद आएगा इसे समझने के लिए दर्शकों को इसे सुनना पड़ेगा इस गाने में 500 डांसर और भी नजर आएंगे जो रितिक रोशन और टाइगर शॉफ के पीछे नाचते दिख रहे होंगे